बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए बनाने जा रहे हैं aloo matar ki sabji, जो कि हर घर में बनाई जाती है और तकरीबन ये सबकी ही फेवरेट होती है। और आजकल जैसे कि आपको पता है कि मटर का सीज़न स्टार्ट हो गया है, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं मज़ेदार सी aloo matar ki sabji. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने एक पैन में एक कप ले लिया है ऑयल। ऑयल को मैंने हल्का सा गर्म करना है। इसके बाद मैं इसमें शामिल करूँगी वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको मैंने ऐड करने के बाद तकरीबन तकरीबन एक मिनट तक इसको सौते कर लिया है। दो प्याज ली है मैंने, उसको अच्छे से चॉप कर लिया है और चॉप करके मैंने इसमें ऐड किया है। अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो लहसुन का फ्लेवर है वो प्याज के अंदर और ऑयल के अंदर अच्छे से आ जाए। दो से तीन मिनट अच्छे से इनको पकाने के बाद मैंने तीन से चार हरी मिर्चें ली थी और दो टमाटर, इनका भी मैंने पेस्ट बना लिया है। इस तरह से पेस्ट बना के जब आप मसाला बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। वन टीस्पून मैंने इसमें डाला है सुरख मिर्च पाउडर, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून खुश्क धनिया पाउडर। अच्छे से मिक्स करूँगी इनको और तब तक मैं इनको पकाऊंगी जब तक अच्छे से ग्रेवी ना बन जाए और मसाले की एक अच्छी सी और ख़ूबसूरत सी खुशबू ना आने लग जाए। अब देखें ऑयल ने मसाला को छोड़ना शुरू कर दिया है। अब मैं इसमें डालूंगी क्यूब्स में कटे हुए आलू। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आधा किलो मैंने आलू लिए थे, उनको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है और अब मैं इसमें डालूंगी एक किलो मटर। अब मैं इनकी तकरीबन तकरीबन चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भुनाई करूँगी ताकि जो मसाले और ग्रेवी का जो टेस्ट है वो अच्छे से आलू और मटर दोनों में आ जाए। पानी मैंने इनमें अभी इस्तेमाल नहीं करना। इनको थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें पानी ऐड करेंगे तभी अच्छा फ्लेवर आएगा, वरना जो प्याज और टमाटर होंगे वो पानी में तैरते हुए नज़र आएंगे। ये देखें, अब मैं इसमें तकरीबन एक गिलास के करीब पानी डालूंगी और इसके बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स करके और कवर करके तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाऊंगी। तो माशाल्लाह से पंद्रह मिनट हो गए हैं इनकी भुनाई को और देखिए आलू और जो मटर हैं वो अच्छे से गल गए हैं और इनकी बहुत ही अच्छी और ज़बरदस्त किस्म की खुशबू आ रही है। बस इसी पॉइंट पर अब मैं इसमें दो से तीन हरी मिर्चें ऐड कर दूंगी और ढेर सारा हरा धनिया। तो माशाल्लाह से बहुत अच्छी लुक आ रही है। अब मैं लास्ट में इसे डालूंगी गरम मसाला कुटा हुआ फ्रेश, मैंने इसमें गरम मसाला ऐड किया है और वन टीस्पून कसूरी मेथी, ये आप लाजमी ऐड करें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसको मैं सर्व करती हूँ तो माशाल्लाह से बहुत मज़ेदार।
और सबकी फेवरेट aloo matar ki recipe बिल्कुल तैयार है। ये इतने टेस्टी बने थे कि ये चिकन के कढ़ाई को पीछे छोड़ रहा था। तो रेसिपी को लाजमी ट्राई किया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक।
मिलती हूँ एक और नई ज़बरदस्त वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।